नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त DR.Y RAKHI। एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन ये मैं हर वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी ताकि आपको इसको लेके बहुत सारे क्वेश्चंस होंगे, वो आपको क्वेश्चंस मेरे सिवा किसी और से पूछने की जरूरत ही नहीं मिलेगी। अगर आप मेरी वीडियो देख रहे हैं तो आपको आपके सवालों का जवाब मिल जाएगा। 19 अगस्त 2024 को सोमवार का दिन है, इस दिन भद्रा है, इस दिन सोमवार वाला दिन है और इस दिन रक्षाबंधन है। अब भद्रा को लेके दिल में बहुत सारे क्वेश्चंस रहते हैं। इस बार सोमवार से शुरू होकर सावन इस बार सोमवार पर संपूर्ण हो रहा है। 21 तारीख को गुरु पूर्णिमा है और 22 तारीख को सावन का पहला सोमवार है और 19 अगस्त को सावन का आखिरी सोमवार है। टोटल मिला जुलाकर हमें 5 सोमवार मिल रहे हैं। हम रक्षाबंधन वाले दिन भाई को राखी बांधते हैं, प्रेम का ये बंधन है और इसमें भद्रा का साया होता है। भद्रा के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये जो भद्रा है इसके शुभ मुहूर्त देखकर ही हमें राखी बांधनी होती है। भद्रा एक ऐसा मुहूर्त है जब भाई को राखी नहीं बांधते। इसके लिए एक पौराणिक कथा है कि रावण ने अपनी बहन से भद्रा में ही रक्षाबंधन पर राखी बंधवाई थी और एक वर्ष में उसका पूरा कुल संपूर्ण हो गया था, खत्म हो गया था। इस बार दोपहर को 1:30 बजे तक भद्रा है। अगर भाई को राखी बांधनी है तो 1:30 बजे के बाद बांधनी है। सबसे पहला मुहूर्त है एक बज के चालीस मिनट से रात को नौ बज के आठ मिनट तक। टोटल हमें सात बजकर चालीस, मतलब टोटल सात घंटे चालीस मिनट का हमें भाई को राखी बांधने का जो है वो मुहूर्त मिलेगा। पहला मुहूर्त 1:48 से लेकर चार बज के बीस मिनट तक है, जिसे मैं सबसे बेहतर मुहूर्त मानती हूँ क्योंकि 9 बजे तक भले ही आप भाई को राखी बांध सकते हैं, लेकिन सूर्य अस्त के बाद भाई को राखी नहीं बांधनी चाहिए। प्रदोष टाइम में अगर आप अपने भाई को राखी बांधना चाहते हो तो 6:56 से लेकर और नौ बज के आठ मिनट तक, बहुत ही मजबूरी हो, कोई तरीका ना हो, भाई दिल्ली से बाहर हो या आपको भाई तक पहुंचने में समय लगे तो आप इस समय पर राखी बांध सकते हैं। सूर्यास्त के बाद वैसे भाई को राखी नहीं बांधना चाहिए। भद्रा ही समाप्त हो रही है इस बार 19 तारीख को दोपहर 1:30 बजे, तो कुछ भी हो जाए दोपहर 1:30 बजे तक तो आप अपने भाई को राखी नहीं बांध सकते। राखी अगर आपको अपने भाई को बांधनी है तो एक बज के चालीस मिनट पर बांधनी है। भद्रा में राखी नहीं बांधते। रावण ने, मैंने जैसे आपको बताया कि अपनी बहन से भद्रा में राखी बनवाई थी, और भद्रा है कौन अगर आपके मन में आए तो मैं बता दूं ये शनि देव की बहन है। बस इस छोटी सी वीडियो में आपको यही जानकारी देनी थी। छोटी सोच और पैर की मोच इंसान को आगे बढ़ने नहीं देती। नमस्कार, सुस्वागतम, वेलकम, अभिनंदन। मैं हूं आपके साथ आपकी अपनी होस्ट दोस्त DR.Y RAKHI। आपका स्वागत अभिनंदन करती हूं आपके, मेरे और माता रानी के इस खूबसूरत से यूट्यूब चैनल पर। ओए होए, सुबह की राम राम। कैसा है मेरा ये संसार? दीन दुगनी रात चौगनी तरक्की करे। जितने घर के बड़े बुजुर्ग हैं उनको मेरा चरण स्पर्श, और जितनी घर की मेरी हम उम्र बहनें हैं, मेरे भाई हैं, उनको मेरा नमस्कार। और बदमाश बच्चों के कान के नीचे एक छोटा सा प्यारा सा थप्पड़। पढ़ाई कर लो, पढ़ाई जीवन में कुछ काम नहीं आने वाला। ये यूट्यूबर्स को देखकर जो तुम कह रहे हो ना, जितने यूट्यूबर्स बनने थे वो बन गए। अब ये यूट्यूब, इंस्टा, इनसे कोई पैसा आगे बहुत ज्यादा बनने वाला नहीं है। आप कई नई तरह की चीजें आएंगी, हाँ उसमें अपनी किस्मत जरूर आजमा लेना, लेकिन अभी फिलहाल जो दिमाग लगाना है वो लगाना है पढ़ने पर।
9 अगस्त शुक्रवार का दिन है और Naag panchami है। Naag panchami मतलब दुश्मनों का दिन। वैसे तो इंसान का दुश्मन इंसान खुद ही होता है, ये बात मैं आपको सालों साल से कहती आ रही हूँ, लेकिन सबसे पहले हमेशा की तरह बिलीव इन कर्मा। 9 अगस्त का टाइम है, सावन का महीना चल रहा है, चतुर्मास आरंभ हो चुका है, महादेव की हम पूजा कर रहे हैं, भगवान विष्णु योग निद्रा में जा चुके हैं। समुद्र के आसपास आप हैं तो प्लीज़ आपसे मेरा निवेदन है कि प्लीज़ अगरबत्ती जलाएं, समुद्र के आसपास हैं तो दीपक जलाएं। आपका बड़ा अति मेरे ऊपर कृपा होगी, समुद्र का जल मेरे घर भिजवा दीजिए। अगर मैं समुद्र जा पाई तो ज़रूर जाऊंगी। पिछली बार तो मैं मुंबई चली गई थी और मैंने समुद्र की पूजा कर ली थी, इस बार भी, क्योंकि साक्षात भगवान विष्णु और लक्ष्मी का अगर इस वक्त कहीं वास है तो वो समुद्र में है। सावन के शुक्ल पक्ष की पंचमी को मनाई जाती है Naag panchami. इस बार 9 अगस्त को Naag panchami है। Naag panchami पर हम नाग देवता की पूजा करते हैं और नाग देवताओं में अष्ट नागों का बहुत महत्व है। कहते हैं शिव के गले में नाग है, भगवान विष्णु नाग की शैया पर यानी कि उसकी गोद में बैठकर सोते हैं। नागों का एक दिन दिया गया है साल में जिसे Naag panchami कहा जाता है और Naag panchami वाले दिन जो पूजा का मुहूर्त बन रहा है वो बज रहा, बन रहा है सुबह पाँच बज के बयालीस मिनट से। ब्रह्म मुहूर्त में अगर आप पूजा करें तो ओए होए, उससे तो बेहतर कुछ भी नहीं है। Naag panchami पर पूजा करने से हमारा कालसर्प दोष ठीक होता है, शनि हमारा अच्छा होता है, हमारे दुश्मन खत्म होते हैं, नाग दोष अगर हमें हो तो वो खत्म होता है। चांदी के नाग नागिन शिव को अर्पण करने चाहिए, आपको तांबे और पीतल के नाग नागिन अर्पण करने चाहिए। Naag panchami पर पूजा करने से कालसर्प दोष से इंसान बच जाता है, नागों का भय नहीं रहता और कई बार भगवान शिव ने, शिव और भगवान विष्णु की कृपा आप पर सदैव बनी रहती है। भगवान शिव ने तो नागों को गले में जगह दी है और भगवान विष्णु तो नाग की गोद में ही बैठे हैं, नाग की शैया पर ही बैठकर वो अपना पूरा शासन चलाते हैं। दुश्मनों अगर आपको तंग कर रहे हैं उनसे छुट्टी मिलती है। आज Naag panchami पर पतासे का भोग महादेव पर अर्पण जरूर करें। नाग, नागों को गंगा जल, अ, अर्पण जरूर करें। आज आप कालसर्प दोष से मुक्ति पाना चाहते हैं तो जगह जगह पर मंदिरों में आज Naag panchami वाले दिन नाग कालसर्प दोष की पूजा होती है, वो जरूर करें। एक समय का भोजन जरूर करें, आ, अगर हो सके तो व्रत रखें और एक समय का भोजन करें और भोजन करने से पहले किसी ब्राह्मण को कराएं। Naag panchami का व्रत बहुत महत्वपूर्ण होता है। देखिए, लेकिन अगर आप पूरे ही महीने के व्रत रख रहे हैं तो आपको इंडिविजुअली Naag panchami का व्रत रखने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप पूरे महीने के व्रत नहीं रखते तो 9 अगस्त को मैं आपको Naag panchami का व्रत रखने के लिए जरूर कहूंगी। इससे आपके दोष दूर होंगे। दिन भी शुक्रवार का दिन है, महालक्ष्मी का दिन है।
आज लोग जो होते हैं आटे से गेरू से नाग बनाते हैं, अपने घर की रसोई पर बनाते हैं, अपने घर के मुख्य दरवाजे पर बनाते हैं। इस दिन शिव का अभिषेक जरूर करते हैं। इस दिन बहते हुए जल में नाग नागिन को अर्पण जरूर करते हैं। मतलब आपने एक डोना लिया, उसमें चांदी की नाग नागिन लिए, उसको अपने सर पे से एंटी क्लॉकवाइज घुमाया, जिन्हें कालसर्प दोष है, और इसे किसी भी नदी में, गंगा, यमुना, सरस्वती नदी में या समुद्र में आप अर्पण कर दीजिए और बोलिए आप नाग लोक जाइए और मेरे इस नाग दोष से मुझे छुटकारा दिलाइए। Naag panchami वाले दिन जिन नागों की पूजा होती है, पहला नाग है अनंत नाग, वासुकी नाग, पदम नाग, महापदम नाग, तक्षक नाग, कुलीर नाग, कटकट नाग और शंख नाग। इन खास आठ नागों का नाम सुनने से जो आपने करकट नाग जो होता है ये सातवें नंबर का होता है। ये नागों के जो मैंने आठ नाम आपके सामने लिए, इनकी विशेष पूजा की जाती है। अगर आप इनके केवल आज नाम ले लें या नाम सुन भी लें तो भी आपको आज की पूजा का पूर्ण फल मिलेगा। कृष्ण जी ने वरदान दिया था कि जो नागों को दूध पिलाएगा उसे कभी कोई कष्ट नहीं होगा। और इसकी कहानी तो आपको याद है ना, जब वृंदावन में मथुरा के अंदर जो अब अपने दोस्तों के साथ भगवान जी खेलते थे तो कालिका नाग जो है वहां पर सबको नदी में उसने विष फैला दिया। उस नदी का पानी जब सब पीने लगे तो मर गए, और जो बॉल जाती थी वो वापस ही नाग के वजह से बच्चे उठाकर नहीं लाते थे। तो एक दिन कृष्ण जी ने जान के उस नदी के अंदर बॉल डाली और फिर अंदर गए और कलिका नाग के फन पर नाचते हुए लौट कर वापस आए। वही है कृष्ण। तो उस टाइम पर उन्होंने कहा था कि तुम यहाँ से चले जाओ और समुद्र में जाकर अपना बसेरा करो, मैं तुम्हारी शैया पर बैठूंगा। तब उन्होंने नागों को वरदान दिया था कि जो नागों को दूध पिलाएगा उन्हें कभी भी कोई कष्ट नहीं होगा। कलिका नाग भगवान कृष्ण ने वरदान दिया था। कहते हैं सावन मास के कृष्ण पक्ष की पंचमी में Naag panchami के त्योहार मनाया जाता है। इस दिन जो सपेरों को गिफ्ट देता है, इस दिन जो नाग को दूध पिलाता है, उसकी मनोकामना पूर्ण होती है। कालसर्प दोष खत्म होता है। कालसर्प दोष वालों को आज के दिन उपवास जरूर करना चाहिए। तांबे या पीतल के नाग नागिन बनाकर या अष्ट धातु के नाग नागिन बनाकर आपको सपेरे को देना चाहिए या नदियों में बहाना चाहिए। नागों को दूध जरूर पिलाना चाहिए। इस दिन नागों के दर्शन हो जाएं तो आनंद की प्राप्ति होती है और नागों को नारियल भी अर्पण जरूर करना चाहिए। मैं आपको एक बात बताऊं, काल सर्प दोष से बचने के लिए आज के दिन सपेरों की बस्ती में लोग जाते हैं और हकीकत के नाग नागिन खरीदते हैं और सपेरे को अपने साथ गाड़ी में बिठाकर उस नाग नागिन को उससे खरीदकर जंगल में छोड़ आते हैं कहीं दूर जाकर, और उस सपेरे को अपने साथ वापस ले आते हैं। तो ये भी एक बहुत ही अचूक उपाय है जो कर सकते हैं आप। लेकिन अगर आपको इसे करने से डर लगता है तो चांदी, तांबे, पीतल के नाग नागिन भी अर्पण कर सकते हैं। अगर आप ये ना कर सके तो आज Naag panchami वाले दिन अगर आपके दुश्मन आपको बहुत तंग कर रहे हैं तो जितने आपके दुश्मन हैं उतने नाग नागिन का जोड़ा खरीद कर महादेव पर उनका नाम अर्पण कर कर अर्पण कराइए और बोले कि इन दुष्टों से, इन दुश्मनों से मेरा पीछा छुड़ाओ। कमेंट्स में Jai mata di.